तो नमस्कार दोस्तों, प्यारे मित्रों, गाइज, दोस्तों, मित्रों, प्यारे बहनों और भैयाओं, और आज हम बात करेंगे द्विगु समास। द्विगु समास हर एग्जाम में आता है। स-, समास की बात चल रही थी अपने, जिसमें है द्विगु समास। तो मित्रों, जो समास होता है बिल्कुल आसान समास है यहाँ से, और आपको हर एग्जाम में मिलेगा ये। यूपीएससी, पुलिस, पटवारी, ग्राम सेवक, अदर राज्य के जितने भी एग्ज़ाम हैं, स्टेट, हरियाणा टेट, सारे में क्वेश्चन आएगा हिंदी के अंदर। तो आप देखो अच्छे से, सुनो, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो देखो दोस्तों, द्विगु समास की बात कर रहे हैं। दी द के हलंत लग रहा है द्विगु समास, यानी कि इसमें कौन सा होता है, दूसरा पद प्रधान होता है इसमें, यानी कि पीछे वाला जो पद होता है ना दूसरा, वो प्रधान होता है। द्विगु का शाब्दिक अर्थ है द्वि, द्वि यानी होता है दो या to, T W A, to यानी दो, और गु यानी होता है गाय यानी काऊ, द्विगु यानी दो गायें, क्या दो गायें। जिस सामासिक पद का पहला पद संख्यावाची हो, यानी कि पहला पद होता है नंबरिंग वाला, इसको द्वि यानी दो, त्रि, चतुर, पंच, षष्ठ, ऐसे सप्त, अष्ट, नौ। तो जिसका आगे का पद संख्यावाची हो ना, तो वो विग्रह करने पर रूढ़ या तीसरे अर्थ का बोध न कराकर किसी समूह का बोध कराता है। क्या कराता है वो? ग्रुप का बोध कराता है, यानी ग्रुप की जानकारी देता है। रूढ़ या तीसरे अर्थ का बोध तो नहीं कराता है, वो तो बहु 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 व्रीहि समास कराता है, है ना, बहुत सारे गेहूं है ना, ये चावलों का, तो वो कराता है। जैसे संख्या प्लस संज्ञा द्विगु, यानी एक संज्ञा कौन हुई? गाय, काऊ, और संख्या द्वि यानी दो, यानी कि क्या हो गया? द्विगु समास। ये ध्यान रखना आपको, विशेषकर यहाँ से क्वेश्चन आता है, यही है मेन बात, मेन कड़ी यही है, और इसी को अच्छे से आप समझ लेना, सीख लेना, यहीं से क्वेश्चन आता है दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यह हो गया द्वितीय पद प्रधान द्विगु समास शाब्दिक अर्थ द्वि दो, गु यानी गाय, काऊ। जिस सामासिक पद का पहला पद संख्यावाची नंबरिंग वाला हो, नंबर वाला हो, एक है, द्वि है, त्रि है, चतुर है, पंच है, षष्ठ है, सप्त, ऐसे, तो तीसरे अर्थ का बोध न कराकर किसी समूह का बोध, ग्रुपिंग का बोध कराता हो, वहाँ द्विगु समास होता है। आगे बढ़ते हैं। देखो एक तरफा आ गया ना, एक तरफ का है जो, कौन है? एक तरफ का है जो, एक तारा, एक तारा है जो, ग्रुप का बोध करा रहा है यहाँ पर। किसका बोध करा रहा? ग्रुप का बोध करा रहा दोस्तों, ग्रुप।
एक तारा, एक तारा है जो। दुपट्टा, दो पट्टों का समूह। दोपहर, दो पहरों का समूह। दुधारी, दो धारों का समूह। दो मठ, दो मिट्टियों का समूह। त्रिफला, तीन फलों का समूह। त्रिकाल, तीन कालों का समूह। त्रिवेणी, तीन धाराओं का समूह। त्रिमूर्ति, तीन मूर्तियों का समूह। ठीक है दोस्तों, तो ये जरूर ध्यान रखना। तो आ गया ना यहाँ कौन सा समास? द्विगु समास। द्विगु से दो गायों का समूह, दो पट्टा, दो पहर, दो धारी, दो मठ यानी दो मिट्टियों का समूह, त्रिफला, त्रिकाल, त्रिवेणी, त्रिमूर्ति। यहाँ कौन सा समास आएगा? द्विगु। आता है चौबारा, चार बाहरों का समूह, यानी कि जिस घर में चार बाहर हो, जैसे मान लो एक घर है, इसमें बाहर होते हैं ना, चार होते हैं, तो चौबारा क्या बोलते हैं उसको? चौबारा। चार बाहरों का समूह। चौपाल, चार पालों का समूह। चौपड़, चार पड़ों का समूह। चतुरंगिनी, चार अंगों का, अंगों वाली सेना का समूह, है ना। चतुरंगिनी पासों में, गोटियों में, चंगापों में, है ना, होता है ना, पाला, तालाब की पाल या रास्ते, चौपाल क्या बोलते हैं उसको? चौपाल। चतुरंगिनी चार अंगों वाली, है ना। अब आते हैं पंचांग। तो पंचांग पांच अंगों का समूह। पंचांग क्या बोलते हैं? पांच अंगों का समूह। पंचायत पांच आयतों का समूह, जिसे बोलते हैं पंचायत, यानी कि जहाँ पर पांच आयत हो। आयत जानते हो, लंबाई इंटू चौड़ाई उसका क्षेत्रफल होता है ना। परिमाप जानते हो आप, टू इंटू लंबाई इंटू चौड़ाई है ना, टू प्लस लंबाई इंटू चौड़ाई। तो क्या होता है आयत का क्षेत्रफल और उसका परिमाप, यानी कि लंबाई। पंचरी, पंचसेठ, पांच सेरों का समूह, पाँच किलो, एक पंच पसेरी, पांच रेसे। पंचामृत, पांच अमृतों का समूह। षड रस, छह रसों का समूह। षड रस, छह रसों का समूह। षड ऋतु, छह ऋतुओं का समूह। ठीक है दोस्तों, यानी कि इसमें क्या है, षड आगे आगे, तो छह रसों का समूह। षड ऋतु, छह ऋतुओं का समूह। षडंग, छह अंगों का समूह। षटकोण, षट कोणों का समूह, छह कोणों का समूह। देखो छह कोण बन जाते हैं इसमें, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच, ये छः, एक दो तीन चार पाँच, चलो ये बना देते हैं, इसको मिटा दो, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी षटकोण बन गया। ये क्या बन गया? षटकोण। तो षट छह कोणों का समूह, आगे बात समझ, उसको बोलते हैं षटकोण।
सतरंगी, सात रंगों का समूह। सप्ताहन, सात दिनों का समूह। आहन यानी आहन यानी होता है दिन, रंगी होता है रंग, यानी कि सात रंगों का समूह। सप्तऋषि, सात ऋषियों का समूह, ठीक है। सप्तशैली, सात शैलियों का समूह, ये ध्यान रखना। अठ पहर, आठ पहरों का समूह। अठवारा, आठ बाजारों का समूह। अष्ट सिद्धि, आठ सिद्धियों का समूह, जहाँ पर आठ सिद्धियाँ होती है। अष्टांग, आठ अंगों का समूह। नवरात्र, नवरात्रों का समूह। नवरत्न, नवरत्नों का समूह। नवग्रह, नौ ग्रहों का समूह। नवरत्वा, नौ नौ लाख रुपयों का, नौ लाख सॉरी, नौ लाख रुपयों का समूह। दशाब्दी, दस शब्दों का समूह। शताब्दी, सौ वर्षों का समूह। सहस्राब्दी, सहस्रा सराहा गया ना, एक हजार वर्षों का समूह, सॉरी, जरूर ध्यान रखना। अब आता है चालीसा, चालीसों का समूह। बत्तीस, बत्तीसों का समूह। छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का समूह। सात सौ का समूह सतसई। छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ों का समूह। बत्तीसी, बत्तीस, बत्तीस का समूह। चालीसा, चालीसों का समूह। तो दोस्तों इस तरह से आप ध्यान रखो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो में पढ़ेंगे द्वंद्व समास, और आप मेहनत करते रहो, सफलता आपको निश्चित मिलेगी दोस्तों, निश्चित। तो आप घबराओ मत, तैयारी करते रहो जमकर, और आप पढ़ो बेफिक्र होकर। और यहाँ यहाँ से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, यहाँ से दो तीन बार रिवीजन कर लेना और एग्जाम्पल देख लेना, उदाहरण और नियम तो यहाँ से देख ही लेना। तो दोस्तों अगर आपने ये टॉपिक समझ लिया ना तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों, और इसी तरह प्यार बनाए रखना। धन्यवाद। और अगली बार द्वंद्व समास पढ़ेंगे अगले वीडियो में, ठीक है दोस्तों।